तो गाइस अभी अभी मैंने एक मूवी देखी है जिसका नाम है Kartam Bhugtam. अब देखो ये मूवी का उतना ज्यादा हाइप नहीं है और बहुत सारा मतलब बहुत कम शो इसको मिला है, मतलब हाइप एकदम ही कम है, क्योंकि देखो इसकी स्टोरी ना थोड़ी बहुत आपको ओल्ड लग सकती है। अब जैसे मैं रिव्यू आपको बताऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा, जब आप मूवी को जाके देखोगे तो आपको पता चलेगा कि भाई ये स्टोरी तो भाई सिर्फ नाइन्टीज के टाइम की, क्योंकि देखो इसका जितना भी रिव्यूज है ना मिक्स रिव्यूज है, किसी को अच्छे लगे, किसी को अच्छे नहीं लगे और किसी को डिसेंट लगे। तो मेरे को भाई फाइनली ये मूवी डिसेंट ओके ओके लगी, क्योंकि भाई इस फ्राइडे कोई मूवी नहीं आया तो भाई इससे ही काम चला लेते। अब देखो बात करते हैं मूवी के बारे में, तो भाई यहाँ पर श्रेयस जी रहते हैं जिनका नाम देव रहता है, ये न्यूजीलैंड में रहते हैं, न्यूजीलैंड से इंडिया आते हैं अपने एक दोस्त के पास, क्योंकि इनके पापा जी मर जाते हैं और कुछ जमीन वगैरह के बहुत सारा प्रॉपर्टी रहता है, तो उसके वजह से भाई थोड़ा इनका लोचा चलता है, काम वगैरह नहीं होता है। तो उसके बाद इसका दोस्त जो रहता है ना वो एक बाबा के पास जाता है, एस्ट्रोलॉजी जो रहते हैं भाई यहाँ पर विजय राज प्ले करते हैं, भाई उनकी एक्टिंग माइंड ब्लोइंग, सच बता रहा हूँ। तो भाई साहब उसका दोस्त का जो जो प्रॉब्लम होता है ना भाई वो विजय राज जो रहते हैं ना, मतलब अन्ना का कैरेक्टर है, वो सारा कुछ सॉल्व कर देते हैं। उनकी माँ का तबीयत खराब रहता है भाई साहब, वो बोलते हैं ठीक हो जाएगी, उसकी माँ कब मरेगी सारा कुछ वो बता देते। तो ये चीज़ देखकर देव जो है ना वो परेशान हो जाता है कि भाई मेरा तो काफ़ी सारा काम रुका हुआ, मेरा बैंक में पैसा नहीं आ रहा है, जमीन का कागज फंसा हुआ, बहुत सारे प्रॉब्लम है। तो भाई एक टाइम के लिए ये सोचता है कि मैं भी क्यों ना अन्ना से हेल्प लूँ। तो भाई उसके बाद से ये जाता है, अन्ना से हेल्प लेता है। उसके बाद से क्या होता है, अन्ना इसके साथ क्या करता है और फिर अन्ना के साथ क्या होता है, ये सारा कुछ आप मूवी के अंदर देखना। अब तुमको एक चीज बता दूं, ये मूवी जो है ना दो पार्ट में आप देख सकते हो। पहला पार्ट जो है आपको लगेगा कि भाई ये जो तांत्रिक वाला गेम है ना ये बहुत पुरानी मूवी में देखा है, तो आप सोच लोगे कि भाई अन्ना तो सारा कुछ ठीक कर दे रहा है इसका। लेकिन जैसे इंटरवल खत्म होता है, इंटरवल के बाद एकदम जस्ट पांच मिनट बाद आपको एक शॉक्ड लगेगा, जैसा मेरे को भी लगा था भाई श्रेयस को देखकर, भाई एकदम अचानक से आपको शॉक लगेगा। उसके बाद से ठीक उसके 10 मिनट के बाद आपका सारा का सारा जो सस्पेंस आपके अंदर बना हुआ था कि एक्चुअली में भाई हुआ क्या, वो सारा का सारा खुल जाएगा। और उसके बाद से लास्ट तक आप प्रिडिक्ट कर लोगे भाई अच्छा ये प्लानिंग था, ये ये चीज़ था। तो देखो आगे मैं नहीं बताऊंगा कि क्या है, नहीं तो वरना स्पॉइल हो जाएगा। आप जाके देखो आपको खुद ही पता चलेगा। और एक्टिंग के बारे में बात करें तो भाई श्रेयस की जो एक्टिंग है ना वो काफ़ी ज़्यादा माइंड ब्लोइंग, क्योंकि उनको हम लोगों ने कॉमेडी में ज़्यादा देखा है, लेकिन इस बार सीरियस टाइप का एक्टिंग कर रहे थे वो काफ़ी अच्छा लगे। और भाई विजय राज को कोई डायलॉग बोलने की जरूरत ही नहीं है भाई साहब, वो बिना डायलॉग के ही उनकी जो आवाज़ के टून है ना और जो आँख का भाई साहब एक्शन है ना, उससे ही भाई आप काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हो जाओगे। लेकिन कहानी और जो क्लाइमेक्स है ना वो मेरे को थोड़ा सा वीक लगा, एडिटिंग वगैरह भी वीक लगा, विजुअल्स मतलब लोकल टाइप का कैसे लगता है उस टाइप का हम मेरे को ये मूवी लगी। लेकिन अगर आपके पास टाइम है, अगर आप देखना चाहते हैं थोड़ा सस्पेंस मूवी जो क्लाइमेक्स तक तो नहीं रहती भाई, इंटरवल के बाद वो जो सस्पेंस रहता है ना वो खुल जाता है, तो आप जाके देख सकते हो। और भाई इसका ज़्यादा कलेक्शन भी नहीं हुआ, मैंने चेक किया तो, क्योंकि डिसेंट सी मूवी है, ओके ओके मूवी है, आप जाके देख सकते हो। तो चलो आज के वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर।